अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हैं जिसने बैंक एग्जाम की तैयारी अभी शुरू की है या फिर बीच में काफ़ी लंबा गैप आ गया था, फिर से रिज्यूम किया तैयारी, तो मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना। एक छोटी सी वीडियो होगी, आपका टाइम वेस्ट करूंगा नहीं मैं, सिर्फ एक लॉजिकल बात आप सभी के सामने रखने आया हूँ कि जब आप बैंक एग्जाम्स की तैयारी शुरू करते हो, यूजुअली आप किसी भैया दीदी किसी रिलेटिव से सुन के यहाँ पे आते हो या फिर किसी नोटिफिकेशन के बारे में या वैकेंसीज को सुन के आप तैयारी शुरू करते हो, या कोई यूट्यूब वीडियो आपके सामने आती है और बताती है कि बैंक की जॉब बहुत अच्छी है तो इसमें आपको ज्वाइन कैसे करना है। किसी ना किसी तरीके से किसी ना किसी चीज़ से मोटिवेट होकर आप यहाँ तक पहुँचते हो और बैंक एग्जाम्स की तैयारी शुरू करते हो। नॉर्मली जब बच्चे को इसके बारे में कम पता होता है ना तो वो गलत तरीके से स्टार्ट करता है, और जब एक गलत तरीके से आप स्टार्ट करते हो ना और आपको फेलियर्स मिलते हैं तो आपको सेल्फ डाउट होने लग जाता है। आपको लगता है कमी आप में है, कमी आप में नहीं है, कमी है आपको बताने वाले में। जिसने आपको तैयारी के बारे में बताया तो उसने इनकम्प्लीट बताया। जब आपको इनकम्प्लीट चीज़ बताई जाएगी ना, आधी ज्ञान आधी नॉलेज वैसे ही बड़ी खतरनाक होती है। तो आपको सबसे पहले ना ज्ञान पूरा होना चाहिए चीज़ के बारे में। अगर आपको कम ज्ञान है, आपको चीज़ के बारे में ढंग से पता ही नहीं है, आपको एग्जामिनेशन के बारे में ढंग से पता नहीं है, आप ऑब्वियसली मेथड तो सही रखोगे नहीं तैयारी का। और जब आप मेथड सही नहीं रखोगे तैयारी का तो सिलेक्शन होने के चांस तो ऑब्वियसली बहुत कम होंगे। सिलेक्शन होगा नहीं तो बाद में सवाल आपके एप्टीट्यूड पे, आपकी एक्सीलेंस पे, आपकी आईक्यू पे उठाया जाएगा। दुनिया तो उठाएगी उठाएगी, खुद खुद पे सवाल उठाने लगोगे। तो सबसे पहली बात है कि what is the right manner of preparation आपको पता होना चाहिए। अगर आप एक बिगनर हैं और आपने तैयारी शुरू की है तो मेरी बात प्लीज ध्यान से सुनना इस पूरी की पूरी वीडियो के अंदर। आज से लगभग अभी आपका जून चल रहा है, जुलाई गया, अगस्त से एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएंगे। अगस्त से एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएंगे। अभी एक दो महीना बच्चा बहुत ज्यादा प्रैक्टिस की तरफ, रिवीजन की तरफ, जल्दी जल्दी सिलेबस कंप्लीट करने की तरफ और जल्दी जल्दी Mock Test करने की तरफ, सब कुछ जल्दी जल्दी करने का मन करेगा क्योंकि आपको दिखाई दे रहा है सिर्फ दो महीने है तैयारी में। ये जो आप जल्दी जल्दी कर रहे हो ना, इसकी वजह से आप पूरी प्रिपरेशन की बैंड बजा दोगे। यस, कहने को तो मैं ये भी कह सकता था कि दो महीनों में सिलेक्शन हो जाएगा, आ जाओ मेरा ये वाला बैच ले लो, दो महीनों में सिलेक्शन हो जाएगा, आ जाओ मैं ये क्रैश कोर्स निकाल रहा हूँ ले लो, मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं है, कह सकता था मैं, मेरा फायदा होता उसमें। मेरा फायदा, मैं बड़ा फायदा सोचता हूँ, बड़ा फायदा जिससे आप लोगों का सिलेक्शन होगा, ठीक है। और वो वो बात समझने के लिए सोचो समझो कि क्या चीज़ है और तैयारी है क्या। आपको ना सबसे पहली बात, गो स्लो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप एक बिगनर हो ना और आपको तैयारी शुरू किए हुए एक महीना दो महीना हुआ है, अभी शुरू हुई है, दो तीन महीने से सुना है, या कच्ची पक्की तैयारी है, या बीच में अच्छा खासा गैप आ गया था फिर से शुरू कर रहे हो, गो स्लो। आज आप तैयारी शुरू कर रहे हो ना, बिल्कुल आराम से एक एक चीज को सीखो बारीकी से, चाहे लाइव चाहे रिकॉर्डेड, कैसे मर्जी, एक एक चीज को बारीकी से सीखो, एक एक चैप्टर को बारीकी से सीखो, एक एक कॉन्सेप्ट को बारीकी से सीखो। आरआरबी टारगेट मत करो, आप टारगेट करो आईबीपीएस पीओ, एसबीआई पीओ या एसबीआई क्लर्क, जो आज से चार चार महीने बाद पेपर होने वाले हैं, उनको टारगेट करो। अभी मत टारगेट करो, ये एक दो महीने बाद वाले एग्जामिनेशन में टारगेट करो। भीड़ में चलते हुए ना हमारा मन करेगा क्योंकि सब कर रहे हैं तो मैं भी करूं, मैं क्यों पीछे हट जाऊं। प्रॉब्लम क्या होगी, आप एक दो महीने में ना छटपटाते हुए तैयारी करोगे, कुछ पढ़ा कुछ छोड़ दिया, इंपॉर्टेंट कर लिया, कम इंपॉर्टेंट छोड़ दिया, आ, कोई चीज़ डीआई कम कर ली, अर्थमेटिक कम कर ली, इंग्लिश में तो कुछ और छोड़ दिया, रीजनिंग में कुछ छोड़ दिया, कुछ कच्ची पक्की सी तैयारी कर ली। अब इस कच्ची पक्की सी तैयारी से सिलेक्शन तो वैसे भी नहीं होना, तुम्हारे दो महीने और ख़राब हो जाएंगे। और इन्हीं दो तीन महीनों में तुम अपने आप को फंडामेंटली इतना स्ट्रांग कर लो कि आज से तीन महीने बाद तुम एग्रेसिवली मेंस की तैयारी शुरू कर सको, तुम्हारे फंडामेंटल्स इतने स्ट्रांग हो जाएं और आज से चार पांच महीने बाद होने वाले पेपर्स को उखाड़ के रख दो। ठीक है, this is I want to tell you. बस मेरा, मैं जेन्युइनली आपके सामने एक बात रखने आया हूँ। मुझे पता है ये भेड़ चाल में, भीड़ में ना आप लोग ये गलती करते ही करते हो, मैं आपके साथ तो नहीं करने दूंगा गलती। ठीक है, मिलते हैं बस आगे। आप सभी के लिए बहुत कुछ इंटरेस्टिंग आने वाला है, कुछ बड़े बड़े सरप्राइजेस भी आप सभी के लिए लेके जाने वाला हूँ। इक्कीस जून को आप सभी के लिए बहुत ग्रैंड लेवल के सरप्राइजेस जो आपकी तैयारी और सिंपल और स्मूथ बना देंगे। ठीक है, इसके अलावा अगर आप आपकी पॉकेट अलाउ नहीं करती है या फिर चलो पॉकेट अलाउ करती भी है चाहे नहीं करती, किसी भी कैटेगरी में आप फॉल करते हो, मैं हाई क्वालिटी PDFs क्वेश्चंस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देता हूँ। फ्री ऑफ कॉस्ट, कुछ भी एक सिंगल पेनी चार्ज नहीं करता उस सभी के लिए। मेरे टेलीग्राम चैनल में आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको ज्वाइन कर लो, वहाँ पे आपको बहुत सारा कंटेंट मिलेगा, तैयारी बहुत सिंपल हो जाएगी। और इस चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो इस चैनल पे प्लेलिस्ट है अलग अलग तरह की, उसको चेक करो। मेन्स पढ़ना है मेन्स की, डीआई है तो डीआई की, अरिथमेटिक है तो अरिथमेटिक की, कॉन्वर्सेशन की, स्ट्रेटेजी की, बहुत कुछ है। जस्ट चेक, आपकी तैयारी में अच्छा वैल्यू एडिशन हो जाएगा। ठीक है, पक्का स्माइल करो यार, अच्छी तरह अच्छी जगह जा रहे हो, स्माइल करो, इस जर्नी को यादगार बना दो। बैंक में बैठे याद करो तो याद आना चाहिए यार क्या पढ़े थे, क्या मेहनत की थी, धागा खोल दिया था। एक बार आईज क्लोज करो, करो ना, सच में बता रहा हूं, करो। इमेजिन आपके पेरेंट्स की आंखों में हल्की हल्की नमी है, इमेजिन स्माइल है उनके फेस पे, खुशी है, आंखों में नमी है, उनका हाथ आपके सिर पे है, एक तरफ से उन्होंने आपको साइड हग किया हुआ है टाइट वाला, इधर से मम्मी ने आपको बहुत ज़ोर से हग किया हुआ है, दोनों की आंखों में नमी है। आप सोच रहे हो कि एक मिनट हो गया है अब छोड़ दो, बट वो नहीं छोड़ रहे हैं क्योंकि वो बहुत खुश हैं। वो दिन होगा रिजल्ट डे, मैनिफेस्ट करो उस दिन को और उस दिन को अपना बनाएंगे। उसके लिए आज दिन रात एक करेंगे।